नाव तथा पर्वत वहार को सांती प्रूप संपन कराने के लिए लगतार अपराद कर्मियों के ब्रूद विशेश अभ्यान चलाये जा रहा है इसी क्रम में यह सुचना मिली कि इसाग्चक फाना चेतर के ब्रंपूरा महले में कुछ अपराद कर्मियों अपरादी घटना को अंजाम देने के लिए इकठा हुए है और इस सुचना के सत्यापन तथा अवस्चक करवाई के लिए जो प्रभारी DSP सिटी है श्री सुनिल कुमार पुलिस उपादिक चक नगार DSP Headquarter 2 के नितित्व में एक विशेश टीम जिसमें जो जिला डियाईउ के पुलिस पतादिकारी और कर्मी तथा इसाग्चक फाना के पुलिस पतादिकारी एवम कर्मी एवम अन्य जो आसपास के फाना है कोतवाली तिलका मांजी बरारी और जिरो माई जोकसर इत्यादी को वहाँ पर भीजा गया और वहाँ पर जब छपे मारी की गई तो चार व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है और इन सभी के पास से भारी मात्रा में बम, देशी बम, हथियार तथा उसके कार्तूस, शर् मैट्टॉप, मोबाईल, डिज्टल वेट मशीन और विदेशी सराग बरामत की गई है इस मामले में जो चार अभिवत ग्रिफ्तार किये गये हैं उनका नाम है मुहमद सहनवाज उर्फ सनिक खटाल जिस पे अभी तक जो जानकारी मिली है इसमें इसके उपर करीब 9-10 केस इस पर दल्ज है पूर्व से नीरश कुमार यादव और पल्टू यादव जिस पर हत्या इत्यादी के भी और जो इस पर भी साथ केस दल्ज है और पूर्व में भी इस पर जो तीन सो पंचान में जो की डकैती वगरा के केस इस पर दल्ज है ओन कुमार और फललला इस पर भ जो हत्यार बरामद हुए हैं उसमें एक देशी पिस्टल आटोमेटिक, एक पीस कट्टा, बारा बोर्ग की एठाइस पीस जिन्दा गोली और छे पीस खोका, नौ एमेम का पांच पिस जिन्दा गोली, बारा बोर्ग के गोली रखने वाले चमरे का बिंडोलिया सेट एक पीस जिन्दा बम तीन पीस जिसको बिदी सम्मत तरीके से उसको डिफ्यूज किया गया है और छरा एम बारूत का बुरादा, पिस्टल का मैगजिन तीन पीस, लैप टॉप बिविन कंपनियों का तीन पीस, मुबाईल बिविन कंपनियों का बारा पीस, इस्टल वेक मेशिन एक पिस्टल फोड एक पीस, बम बनाने में प्रयोग होने वाले खाली डबबा बारा पीस, बम बनाने में प्रयोग होने वाले छड़ी गिट्टी पांच किलो ग्राम और बम बनाने में प्रयोग होने वाले अन्य यंत्र जैसे कटर छे पीस, पिलास, चार पीस, इत्यादी इसमे अवहाँ पर च्छापे मारी जारी थी तो पुछ लोगों के दोड़ा वहाँ पर बिदिवयस्ता की समस्या भीवत्पन करने की प्रयास किया गया था परन्तु भरी संख्या में पुलिस पताधिकारी और बलके दोड़ा उनको इस प्रयाज को सपल नहीं होने दिया गया तथा उनको पधिर दिया गया था